Hello friends, welcome to Crazy GkTrick. दोस्तों आज के देखिए इस वीडियो में 37th national games जो हाल ही में कंप्लीट हुए हैं उस पर बेस्ड एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सेक्शन कवर करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स अगर आपको देखिए इस टॉपिक का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स 2023 में सैंतीसवें नेशनल खेलों का आयोजन जो है वो किया गया है। कहाँ पर इन खेलों का आयोजन किया गया? गोवा में आयोजन किया गया 26 अक्टूबर से लेकर 9 नवंबर के बीच में। इसका उद्घाटन जो है देखिए वो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा फतोर्दा फुटबॉल स्टेडियम में किया गया था। इस बार 37 नेशनल गेम्स के दौरान कुल मिलाकर 43 खेलों का आयोजन किया गया, जिसमें से 7 नए खेल जो है वो शामिल किए गए, जैसे कि फुटबॉल, रोल बॉल, गोल्फ। इन खेलों को 37th national games के दौरान देखिए शामिल किया गया। अगर हम देखिए पिछले एडिशन की बात करें 36वें नेशनल गेम्स की, तो उनका आयोजन गुजरात में किया गया था, जिसमें 36 गेम जो थे वो खेले गए थे। इस बार 43 गेम्स जो है वो खेले गए। इन सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में अगर देखिए हम शुभंकर की बात करते हैं तो इस बार इसका शुभंकर था मोगा, जो कि बाइसन का प्रतिनिधित्व करता है। ध्यान रखिएगा, मोगा इस बार का शुभंकर था। आगे देखिए अगर थोड़ी सी हिस्ट्री अगर हम समझें तो पहले देखिए नेशनल गेम्स को भारतीय ओलंपिक खेलों के नाम से जाना जाता था। फरवरी 1924 में लाहौर में पहली बार देखिए भारतीय ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी। बाद में देखिए 1940 में बॉम्बे में आयोजित, जो कि इसका नौवां संस्करण था, उस दौरान ओलंपिक खेलों को राष्ट्रीय खेलों का नाम दिया गया था। अगर देखिए ब्रिटिश औपनिवेश काल की बात करें तो 1946 तक भारतीय ओलंपिक खेलों को 12 बार आयोजित किया जा चुका था। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें किसके द्वारा देखिए नेशनल गेम्स का आयोजन किया जाता है, तो भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा देखिए आयोजन किया जाता है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? फिजिकल फिटनेस, हेल्दी कंपटीशन और भारत में स्पोर्टमैनशिप को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इन नेशनल गेम्स का आयोजन किया जाता है। इस बार देखिए सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया गया। अगर यहाँ पर देखिए पदक तालिका की बात करें तो पहले स्थान पर महाराष्ट्र आए, जिसने 80 गोल्ड मेडल जीते हैं, 69 सिल्वर और 79 ब्रॉन्ज मेडल। कुल मिलाकर 228 मेडल जो है वो महाराष्ट्र ने जीते हैं। सेकेंड नंबर पर पदक तालिका में सर्विसेज रहा है, जिन्होंने 66 गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किए हैं। एंड थर्ड नंबर पर आए हरियाणा, जिसने 62 गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किए हैं। तो ये क्रम जरूर ध्यान रखिएगा, पहले नंबर पर महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पर सर्विसेज और तीसरे नंबर पर हरियाणा। इसके अलावा देखिए सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के दौरान अगर best male player of tournament की बात करते हैं, वो जीता है श्री हरि नटराज ने। देखिए तैराकी से संबंधित हैं और कर्नाटक राज्य से आते हैं। 8 गोल्ड, 1 रजत और 1 कांस्य पदक जो है इन्होंने जीता है।
तो best male player of tournament ध्यान रखिएगा श्री हरि नटराज। अगर best female player of tournament की बात करते हैं तो देखिए परिणीति नायक और संयुक्ता प्रासेन ने best female player of tournament का खिताब जो है वो अपने नाम किया है। दोनों देखिए ओडिशा से बिलोंग करती हैं और जिम्नास्टिक से संबंधित हैं। इन्होंने चार गोल्ड और एक रजत जो है वो अपने नाम किया है। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, अब देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सेक्शन हम कवर करते हैं। आने वाली एग्जाम में देखिए अगर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो इन्हीं एमसीक्यू में से देखिए आपको क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 2023 में राष्ट्रीय खेलों का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तो देखिए फ्रेंड्स, ये कौन सा संस्करण था? सैंतीसवां संस्करण था। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किस राज्य में हुआ है? किस राज्य में देखिए आयोजन किया गया? गोवा में किया गया। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था गुजरात के अंदर। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा देखिए उद्घाटन किया गया। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में खिलाड़ियों द्वारा कितने खेल में हिस्सा लिया गया? तो इस बार देखिए सात नए खेलों को शामिल किया गया। कुल मिलाकर तैंतालीस खेल जो है वो आयोजित किए गए। यहाँ पर सी आंसर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर क्या था? तो इस बार का शुभंकर क्या था? मोगा। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल की थीम गीत क्या थी? तो इस बार की देखिए थीम गीत क्या थी? खेल ऐसा खेल जैसे कोई खेला ना हो। डी आंसर यहाँ पर सही होगा। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में पहली बार किन खेलों को शामिल किया गया? तो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था फुटबॉल, रोल बॉल, गोल्फ, इस तरीके से कुल मिलाकर सात जो खेल है वो इस बार शामिल किए गए थे। डी आंसर बिल्कुल सही होगा सभी। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में पहले स्थान पर कौन रहे? कौन रहे देखिए पदक तालिका में महाराष्ट्र रहे। अस्सी गोल्ड मेडल के साथ महाराष्ट्र जो है वो पहले स्थान पर आए। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में राजा भलिंद्र सिंह ट्रॉफी किसने जीती है? किस स्टेट ने देखिए इस ट्रॉफी को जीता है? महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र ने राजा भलिंद्र सिंह ट्रॉफी जो है वो अपने नाम करी है। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 में कहाँ आयोजित किए गए थे? तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था गुजरात में। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में ज्योति याराजी ने किस खेल में राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है? देखिए इस बार काफ़ी ज़्यादा खिलाड़ियों ने नेशनल रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किए हैं। उन्हीं में से देखिए एक ज्योति याराजी ने महिलाओं की देखिए हडल्स में नेशनल रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किया है। आंध्र प्रदेश से आती हैं ये। सौ मीटर हडल रेस में इन्होंने देखिए नेशनल रिकॉर्ड जो है वो बनाया है। 13.22 सेकंड के साथ इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बनाया है। तो ये रनिंग से संबंधित है, डी आंसर। इसी के साथ साथ देखिए अगर पुरुषों में बात करें तो तेज अशोक जो कि महाराष्ट्र से आते हैं, उन्होंने भी देखिए पुरुषों की 110 मीटर हडल रेस में नेशनल रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किया है। 13.71 सेकंड के साथ देखिए इन्होंने नेशनल रिकॉर्ड अपने नाम किया है। ठीक है, तो दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पहली बार भारतीय ओलंपिक खेल मतलब राष्ट्रीय खेल कब आयोजित हुए थे? पहली बार आयोजित हुए थे 1924 में लाहौर में। आज़ादी के बाद 1948 में पहली बार राष्ट्रीय खेल कहाँ आयोजित हुए थे? तो ध्यान रखिएगा आज़ादी के बाद में पहली बार राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था लखनऊ में, उत्तर प्रदेश।
सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में योगासन में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो गोवा के खिलाड़ी हैं शुभम देवनाथ। उन्होंने पुरुषों की देखिए पारंपरिक योगासन श्रेणी में स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किया है, शुभम देवनाथ ने। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में पहली बार आयोजित फुटबॉल खेल में किस राज्य की महिला फुटबॉल टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? किस राज्य की? ओडिशा की। ओडिशा ने मणिपुर को हराकर महिला फुटबॉल में स्वर्ण पदक जीता। वहीं पुरुषों की बात करें तो सर्विसेज ने मणिपुर को हराकर स्वर्ण पदक जो है वो अपने नाम किया है। तो महिलाओं में ओडिशा और पुरुषों में सर्विसेज। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में 20 किलोमीटर रेस वॉक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने वाली प्रियंका गोस्वामी किस राज्य से संबंधित हैं? प्रियंका गोस्वामी जो है ये देखिए उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। इन्होंने महिलाओं की 20 किलोमीटर रेस वॉक में नेशनल रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किया है। एक घंटे छत्तीस मिनट और पैंतीस सेकंड में इन्होंने देखिए रेस कंप्लीट करी और गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम किया है। ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में 110 मीटर हर्डल्स रेस में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने वाले तेजस अशोक किस राज्य से संबंधित हैं? तो ये महाराष्ट्र के प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, best male player of the tournament इनमें से किसे दिया गया? किसे दिया गया? श्री हरि नटराज को। तैराकी से देखिए संबंधित हैं और कर्नाटक राज्य से आते हैं। इन्होंने आठ गोल्ड, एक रजत और एक कांस्य पदक जो है वो अपने नाम किया है। Best female player of tournament Parineeti Nayak Samyukta Prasan को दिया गया। ये किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए दोनों किस खेल से संबंधित हैं? जिम्नास्टिक से संबंधित हैं। इन दोनों को सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों के दौरान best female player of tournament का खिताब जो है वो दिया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए छोटा सा एमसीक्यू सेक्शन था हमारा, कंप्लीट होता है। अगर आपको देखिए इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के बस इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Till then bye bye.